हाय गाइस, मैं हूँ प्रीति और आप सभी का pihu prince world में स्वागत है। आशा करती हूँ आज का दिन आपका शुभ बीत रहा होगा। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बताऊंगी क्या breastfeeding se pahle हर बार ब्रेस्ट को क्लीन करना, निपल को क्लीन करना कंपलसरी है। वीडियो जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए अंत तक बने रहेगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, डिलीवरी के बाद मदर या फिर है ना इन लॉज बोलते हैं कि अपने ब्रेस्ट को अच्छी तरीके से क्लीन करने के बाद ही बच्चे को ब्रेस्ट मिल्क देना, क्या ये सही है? इसका आंसर है नो। फ्रेंड्स, अगर आपने वहाँ पर कुछ लगाया है, जैसे दवाई हो गया, क्रीम हो गया या फिर घी वगैरह कुछ भी लगाया है, तो उसको वहाँ पर क्लीन करके अपने बच्चे को फीड करवाना है। पर अगर कुछ नहीं लगाया है तो आप ऐसे ही अपने बच्चे को फीड करा सकते हो। फ्रेंड्स, सेकेंड थिंग, कितने लोगों को ऐसा लगता है कि ऑपरेशन हो गया है, इस वजह से ना डॉक्टर ने ऊपर भी कुछ लगाया रहेगा, इसलिए ना वहाँ पर क्लीन करके बच्चे को फीड करना है। फ्रेंड्स, एक चीज़ आपको नोट करनी है, पूरे डिलीवरी के टाइम पे डॉक्टर है ना आपके ऊपर के पार्ट को नहीं ल, ल, कुछ भी लगाता या छूता है, अनलेस वहाँ पर कोई प्रॉब्लम हो या फिर कुछ हुआ हो तो ही वो देखता है, नहीं तो कभी नहीं देखता है। अब आप पूछोगे कि है ना वहाँ पर क्लीन करके दूध क्यों नहीं पिलाना चाहिए? क्लीन करके पिलाना तो अच्छा ही है ना, बच्चे को अच्छा साफ एरिया मिलेगा बच्चे दूध पीने को। फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट है अगर आप है ना उसको साफ़ करके, बार बार साफ़ करके बच्चे को फीड करा रहे हो तो। अब आप पूछोगे कि वेरी वेरी नेगेटिव क्यों? वो इसलिए क्योंकि है ना बच्चे का माँ के साथ, ब्रेस्ट के साथ जो कनेक्शन है ना वो स्मेल की वजह से है। फ्रेंड्स, आपने नोटिस किया होगा कि है ना बच्चा जो है अपनी माँ के गोद में बहुत अच्छी तरीके से रिलैक्स फील करता है और कोई और लेता है तो वो चिड़चिड़ा फील करने लगता है, रोने लगता है। वो क्यों? वो इसलिए क्योंकि जो बच्चा का है ना अपनी माँ की जो स्मेल है बहुत अच्छी तरीके से मालूम होती है, उसे मालूम है ये स्मेल मेरी मम्मी की है, उसे वहीं पे आना है। वो कोई और स्मेल आने लगती है तो वो उधर नहीं जाता है। फ्रेंड्स, बेसिकली होता क्या है, जब आप अपने बच्चे को ब्रेस्ट के पास लेके जाते हो ना तो बच्चा स्मेल करता है आपका ब्रेस्ट और फिर उसके बाद उसको फील होता है हाँ ये मेरी मम्मी का ब्रेस्ट है, उसे है ना मुंह खोलना चाहिए, उसको भूख लगी है मुंह खोलना चाहिए, ऐसे करता है। आपने नोटिस किया होगा वो आप जब भी आप अपने ब्रेस्ट के तरफ मतलब पास लेके जाते हो तो बच्चा फटाक से मुंह खोल देता है। फ्रेंड्स, एक और वाव फैक्टर बताती हूँ, जो आपका निपल, ब्राउन एरिया और ब्रेस्ट का जो स्मेल है ना वो बच्चे का जो एमनियोटिक फ्लूइड है ना उससे बहुत ज़्यादा मैच करता है। जब आपका ब्रेस्ट की स्मेल एमनियोटिक फ्लूइड जैसी स्मेल करती है तो बच्चा ज़्यादा कनेक्ट कर लेता है, क्योंकि नौ महीने तो उधर ही रहता है और उसकी जो स्मेल टेस्ट वगैरह जो है वो उसने किया रहता है। इस वजह से बच्चा बहुत ज़्यादा कनेक्ट करता है और वो अच्छे से मुँह खोल लेता है।
उसकी वजह से आपको अच्छे से लैच करने में, दूध पिलाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। अगर आप बार बार पोंछोगे तो आप है ना क्या करते हो, वहाँ का जो स्मेल है, उसका अरोमा है, वो बार बार पोंछ के वहाँ से निकाल देते हो। तब बच्चे को वहाँ पर है ना अनकंफर्टेबल फील होता है क्योंकि उसको स्मेल ही नहीं आ रही है कि है ना उसकी माँ का ब्रेस्ट है या नहीं। फ्रेंड्स, अब आप पूछोगे कि है ना मुझे बहुत ज़्यादा स्वेट होता है, गर्मी चल रही है, बहुत ज़्यादा स्वेट होता है, तब है ना मैं क्या करूँ, वैसे ही पिला दूँ क्या? उसके लिए आपको है ना ब्रीदेबल कपड़े पहनना है, ब्रीदेबल जो फ्रेंड्स उसके लिए आपको कॉटन के, प्योर कॉटन के ब्रीदेबल कपड़े पहनने, ब्रा भी वैसे ही चूज़ करना है प्योर कॉटन का, एकदम टाइट ब्रा नहीं पहनना है जिसकी वजह से वहाँ पर ज़्यादा पसीना कलेक्ट हो जाए। या फिर आपको कंपलसरी जो पहनते हैं ना निप्पल पैड, वो भी नहीं पहनना है ज़्यादा टाइम तक, ताकि है ना आपका जो एरिया है वो ज़्यादा वेट ना हो। ज़्यादा टाइम तक निपल पैड पहनने से भी आपका वहाँ पर इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं, इसलिए जब ज़रूरत हो तभी पहने, नहीं तो ना पहने। फ्रेंड्स, जो अंडर आर्म्स का जो पसीना है वो अच्छे से क्लीन कर लो कॉटन कपड़े से, और जो बॉडी पे जो पसीना आता है वो अच्छी तरीके से क्लीन कर लो कपड़े से। अगर आपको है ना जो पसीने की बास का तकलीफ़ है तो आपका जो कमरा है वो है ना अच्छे से वेंटिलेटेड रखो, पंखा, कूलर, एसी जो आपको चाहिए वो है ना चालू रखो, जिसकी वजह से आप कंफर्टेबल हो सको, आपको ज़्यादा पसीना ना है और आपको बार बार ब्रेस्ट पोंछना ना पड़े। फ्रेंड्स, एक चीज़ याद रखो, बार बार उसे पोंछ के उसका जो स्मेल है वो निकाल देना ये कम ज़रूरत नहीं है। आप है ना उसे अच्छी तरीके से रखो, मतलब कि जो ब्रीदेबल कपड़े हैं वो पहनो, कॉटन के कपड़े पहनो इन दिनों में। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है यहीं तक था। होप सो आज का वीडियो जो है पसंद आया रहेगा। पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो चलिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं पीहू अपनी यहाँ तक वीडियो देखा है तो धन्यवाद। चलिए बाय।